Hello student, my name is Raj Chhetri और मैं आप सभी लोगों को मेरे अपने चैनल INCEPTION COACHING INSTITUTE पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग WB POLICE SI और Constables के PRACTICE SET का PART-5 कवर करने वाले हैं, जिसमें मैंने आप लोगों के लिए 25 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लिया है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और हो सकता है ये क्वेश्चंस एग्जाम में एज इट इज पूछा जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशंस को और देखते हैं आज के सेशंस का सबसे पहला question, question number 1। Motilal Nehru and C R Das were the founder of a party known as. Motilal Nehru और सी आर दास एक पार्टी के संस्थापक थे, हमें उस पार्टी का नाम बताना है। Options Ghadar party, forward bloc, Swarajya party और सोशलिस्ट पार्टी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका स्वराज पार्टी। ठीक है, मोतीलाल नेहरू और जो चित्तरंजन दास जी थे ये संस्थापक थे किसके, स्वराज पार्टी के। और जो स्वराज पार्टी का जो फॉर्मेशन हुआ था वो हुआ था आपका जनवरी 1923 में। कब? फर्स्ट जनवरी 1923। आपको ये डेट भी याद रखना है। और एक चीज़, जो फाउंडर प्रेसिडेंट था स्वराज पार्टी का वो था आपका चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू थे इनका सेक्रेटरी। बात आई समझ में? आप लोग को ये चीज़ याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2। मैथ्स का क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है। If x is to y is equal to five is to two, then the value of eight x plus nine y is to eight x plus two y. ठीक है, x is to y बराबर क्या दिया है, फाइव इज टू टू। तो मान लेते हैं x बराबर 5 है और y बराबर क्या मान लिया मैंने, एज इट इज 2 मान लिया। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली वैल्यू पुट कर देंगे। यहाँ पर देखिए, अब एट एक्स प्लस हम लोग के पास में नाइन वाई, तो क्या करेंगे, देखिए x और y का वैल्यू यहाँ पर रख देंगे। तो एट इंटू फाइव क्या होगा, x बराबर 5 है तो एट इंटू फाइव ये हो जाएगा आपका 40। बात आई समझ में। फिर 2 से 9 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू नाइन से कितना होगा, 18, तो 40 प्लस 18 ये हो जाएगा आपका 58। बात आई समझ में। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर लगाएंगे eight x plus two Y में हम लोग रखेंगे यहाँ पर एक्स और वाई का मान। तो एक्स बराबर 5 है तो फाइव एट से कितना होगा ये 40, और टू टू से क्या होगा ये 4, तो 40 प्लस 4 क्या होगा 44। यदि हम लोग इसको कैंसिल कर देंगे 2 से तो ये आ जाएगा आपका twenty nine is to twenty two, अर्थात ऑप्शन नंबर क्या होगा बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3। वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है। ठीक है, ये हम लोग के पास में देखिए ओ एल क्यू, ये आपका ओ है, इसको एक बार चेक कर लेना आप लोग को, ये ओ है। ठीक है, क्यू ओ यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है, डब्ल्यू और डब्ल्यू एक्स है, इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और मैंने इसके आगे वाले वीडियो में आप लोग को बताया कि आप लोग को लेटर का न्यूमेरिकल कोड पता होना चाहिए, तो फिर आप लोग इजीली कर देंगे। देखिए ओ का मतलब होता है आपका 15, ठीक है, ओ का न्यूमेरिकल कोड क्या होता है 15, क्यू मीन्स ये 17 होता है, क्यू बराबर 17, यू बराबर होता है आपका 21, ये भी आप लोग को याद रखना है, और डब्ल्यू बराबर होता है क्या 23। ठीक, अब देखते हैं गैप, देखिए 15 और टू सेवनटीन, सेवनटीन और टू नाइनटीन, नाइनटीन और two twenty three, twenty one, twenty one and two कितना होगा, ट्वेंटी थ्री। काश यहाँ पर नाइनटीन होता तो फिर बात बन जाता ना, देखिए क्या होता, नाइनटीन हो जाता, तो दो दो का गैप होता सब में, प्लस टू हो जाता, ठीक है। अब तो हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, नाइनटीन का लेटर कोड प्लेस करना है। बताइए नाइनटीन का जो लेटर कोड होगा वो किसके बराबर होगा, एस के बराबर। बात क्लियर है। चलिए अब देखिए हम लोग को नेक्स्ट चाहिए, तो नेक्स्ट हम लोग को पता है कि एल का जो न्यूमेरिकल कोड होता है वो क्या होता है, एल बराबर ट्वेल्व होता है, ओ बराबर फिफ्टीन, ठीक। अब नेक्स्ट तो हम लोग को यहाँ पर अब लेटर कोड चाहिए। अब नेक्स्ट हम लोग के पास में यू, दोबारा से यहाँ पर यू है, यू बराबर क्या होगा ट्वेंटी वन, फिर यहाँ पर क्या है एक्स, एक्स बराबर क्या होता है ट्वेंटी फोर। अब देखिए जो गैप है ना वो हम लोग को दिख रहा है साफ साफ कितने का गैप है, तीन का गैप है, थ्री का गैप है। तो बताइए नेक्स्ट जो नंबर आएगा वो कौन सा नंबर आएगा, eighteen, fifteen plus three eighteen, eighteen plus three twenty one, clear. तो एटीन का जो लेटर कोड होगा वो क्या होगा आपका आर, तो एस आर अर्थात ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बताइए समझ में, बस आप लोग को आना चाहिए लेटर का न्यूमेरिकल कोड, तो फिर आप लोग इस क्वेश्चन को यहीं पर कर देंगे। देखिए फिफ्टीन और two seventeen, seventeen and two nineteen, nineteen and two twenty one, twenty one and two क्या होगा ट्वेंटी थ्री। इस प्रकार से आप लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, क्वेश्चंस को डील कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number four. Who was the president of Indian National Congress at the time of Indian independence, अर्थात भारतीय स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे। हम लोग को बताना है इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट का नाम। ऑप्शंस मौलाना अबुल कलाम आजाद, आचार्य जे बी कृपलानी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका आचार्य जे बी कृपलानी, ठीक है ना। आप लोग को ये नाम पता होना चाहिए। देखिए Acharya J B Kripalani was the president of Indian National Congress at the time of the partition of India. बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। हम लोग को दिया है root over one two two five का मान थर्टी फाइव के बराबर, और हम लोग को सॉल्व करना है क्या, हम लोग को सॉल्व करना है root over twelve point two five, root over zero point one two two five, root over zero point zero zero one two two five, ठीक। तो इसको हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए हम लोग को क्या करना है, बस डेसिमल के पीछे नंबर ऑफ डिजिट चेक करना है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर लिखा है ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव है या नहीं। अब हम लोग को पता है कि काश ये केवल टू वन टू टू फाइव होता तो ये आपका थर्टी फाइव हो जाता, थर्टी फाइव हो जाता। लेकिन यहाँ पर देखिए डेसिमल के पीछे कितना डिजिट है, डेसिमल के पीछे यहाँ पर टू डिजिट है। तो जब हम लोग स्क्वायर रूट को यहाँ से हटाएंगे तो डेसिमल के पीछे केवल एक डिजिट होगा। बात आई समझ में, हम लोग को बस आधा करना है नंबर ऑफ डिजिट। अब देखिए नेक्स्ट हम लोग के पास में क्या है, नेक्स्ट हम लोग के पास में zero point one two two five है। तो काश यहाँ पर भी क्या होता, वन टू टू फाइव ही होता तो ये बन जाता आपका थर्टी फाइव, लेकिन याद रखना है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डेसिमल के पीछे फोर डिजिट है, तो बाहर निकालेंगे तो ये स्क्वायर रूट से बाहर निकालने पर डेसिमल के पीछे कितना डिजिट होगा, टू डिजिट होगा। क्लियर। अब ठीक इसी प्रकार से इसको देखिए ध्यान से, तो ये zero point zero zero one two two five है। जब हम लोग इसको निकाल देंगे, अब देखिए यहाँ पर ध्यान से देखना, डेसिमल के पीछे कितना डिजिट, सिक्स डिजिट। जब स्क्वायर रूट से बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका डेसिमल के पीछे कितना डिजिट, थ्री डिजिट। बात आई समझ में, कितना होगा, थ्री डिजिट। अब बस थ्री डिजिट के लिए एक जीरो यहाँ पर हम लोग पुट कर देंगे। अब हम लोग को क्या करना है, इनको ऐड कर देना है। किसको ऐड करना है, देखिए three point five, zero point three five, next हम लोग के पास में जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव इसको ऐड कर देना है, बस आंसर आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये। फाइव, फाइव और थ्री एट, फाइव और थ्री एट, ये हो जाएगा आपका three point eight eight five, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number six, find the odd one out. आप लोग को वीडियो को पॉज करना है और क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है, ठीक है। हम लोग को विषम ढूंढना है यहाँ पर। ऑप्शंस एक, आ, seventy one, eighty seven, fifty nine, seventy three. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका एट्टी सेवन। क्यों? क्योंकि जो सेवेंटी वन, फिफ्टी नाइन और सेवेंटी थ्री ये सारे के सारे प्राइम नंबर है। कैसा नंबर? प्राइम नंबर। बताइए समझ में, प्राइम नंबर का मतलब होता है वो सारे नंबर जो केवल, आ, एक से और नंबर इटसेल्फ से, यानी कि नंबर खुद से डिवाइड होता है, ऐसे नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर, ठीक है। नंबर इटसेल्फ, ऐसे नंबर जिसको हम लोग या तो वन से या तो नंबर खुद से ही क्या कर सकते हैं, भाग कर सकते हैं, तो ऐसे नंबर को हम लोग बोलते हैं प्राइम नंबर। और 87 को छोड़कर सारे के सारे नंबर प्राइम है, और 87 एक प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि ये 29 से डिवाइड होती है। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। The age of the father is twice the age of his son. Five years ago the father's age was thrice the age of the son, then what is the age of son now. देखिए एक पिता की आयु अपने पुत्र की आयु की दोगुनी है, ये आप लोग को दिया गया है। पांच वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु की तीन गुनी थी। अब हम लोग को बताना है पुत्र की जो आयु है वो क्या है, सन का एज हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग के पास में फादर है और सन है। The age of the father is twice the age of his son. Father का जो एज है वो ट्वाइस है सन के कंपैरिजन में। देखिए तो मान लेते हैं सन एक्स ईयर्स ओल्ड है तो फादर क्या होगा, टू एक्स ईयर्स ओल्ड। बात आई समझ में। अब देखिए पाँच वर्ष पहले The father's age was, अब यदि मैं यहाँ से फादर्स का एज निकालूँ फाइव इयर्स एगो का, फाइव इयर्स एगो का एज निकालो, तो फाइव इयर्स एगो जो फादर और सन उनका एज क्या था, तो father's two x minus five years old था, है या नहीं, और जो सन था वो x minus five years old था। ये पाँच साल आगे का एज है, हम लोग बस घटा देंगे, ठीक है ना, पाँच साल आगे जा रहे हैं। तो five years ago father's age was thrice. अब ये पूछा, बोल दिया गया हम लोग को अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस, अर्थात प्रश्न अनुसार हम लोग से ये बोला गया, देखिए पाँच साल आगे, पाँच साल आगे जो फादर का जो एज था ये था टू एक्स माइनस फाइव, ठीक, फादर का age two x minus five था, लेकिन ये बोल, बोला जा रहा है क्वेश्चंस में कि ये तीन गुना था किसके एज से, सन के एज से। बात क्लियर है, सन का एज फाइव इयर्स आगे कितना था, एक्स माइनस फाइव, तो एक्स माइनस फाइव का ये कितना था, तीन गुना था, कौन, टू एक्स माइनस फाइव। अब हम लोग इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ से एक्स का मान आ जाएगा, देखिए टू एक्स माइनस फाइव ये हो जाएगा आपका three x minus fifteen, clear. इसको इधर लाएंगे तो यहाँ पर सिंप्लीफाई कीजिए तो ये एक्स बराबर क्या आएगा, टेन। तो हम लोग को पता लग गया कि एक्स बराबर क्या है, टेन है। तो हम लोगों ने क्या माना था कि जो फादर है वो टू एक्स है, फादर का जो प्रेजेंट एज है वो कितना है, टू एक्स, तो टू एक्स, वन एक्स बराबर टेन है तो टू एक्स बराबर कितना होगा, ट्वेंटी। तो फादर ट्वेंटी ईयर्स है और सन कितना होगा, सन का तो हम लोग को पता ही है एक्स ईयर्स ओल्ड, एक्स का मतलब क्या होगा, टेन ईयर्स, तो सन का जो एज है प्रेजेंट में वो कितना है, टेन ईयर्स। बात आई समझ में? मैंने यहाँ पर दोनों का एज निकाल दिया आप लोग को सुविधा के लिए, और क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर एकदम बेसिक से करने की कोशिश की है, नहीं तो मैं इसको मैं डायरेक्टली भी कर देता था। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट। बारह मिहिरा इज, बारह मिहिरा कौन है? ऑप्शंस एन एस्ट्रोनॉट और स्पेस शटल और पावर स्टेशंस और एंड एंशियंट एस्ट्रोनॉमर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका एंड एंशियंट एस्ट्रोनॉमर, एक प्राचीन खगोलविद। बात आई समझ में? ये है आपका बारह मिहिरा। देखिए यहाँ पर ध्यान से देखना है आप लोग को। He was an ancient astrologer, astronomer and a polymath. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन। Madhubani और style of folk paintings is popular in which of the following states of India. Madhubani लोक चित्रों की एक शैली है, हम लोग को बताना है भारत के किस राज्य में ये लोकप्रिय है। ऑप्शंस बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका बिहार, ठीक है। जो मधुबानी जो एक फोक पेंटिंग है ये पॉपुलर है कहाँ पर, बिहार में। बात आई समझ में? तो देखिए यहाँ पर मधुबानी और style of folk paintings is popular in the state of Bihar. बात आई समझ में? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन।
वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और sum of money amounts to rupees five thousand two hundred in five years and to rupees five six eight zero in seven years at simple interest. The rate of interest per annum is, कोई प्रिंसिपल है जो पाँच साल बाद में फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट देता है और same principal after seven years सात साल बाद में फाइव सिक्स एट जीरो का अमाउंट देता है। हम लोग से पूछा गया रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है या वार्षिक ब्याज दर हम लोग को निकालना है, ठीक है। तो आप लोग को एक चीज़ पता होगा कि प्रिंसिपल में हम लोग सिंपल इंटरेस्ट को ऐड करते हैं तो ये बनता है क्या है, अमाउंट, ठीक है। तो अमाउंट बराबर होता है प्रिंसिपल प्लस सिंपल इंटरेस्ट। बात क्लियर है। अब देखिए मैं यहाँ पर आप लोग को एक चीज़ समझा रहा हूँ कि कोई प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल में हम लोग को मिल, किसी प्रिंसिपल में सेवन ईयर्स का जब हम लोग को सिंपल इंटरेस्ट मिला, सेवन ईयर्स का, सेवन ईयर्स का सिंपल इंटरेस्ट मिला तो हम लोग को टोटल अमाउंट मिल रहा है five six eight zero rupees का, ये क्वेश्चन पे दिया गया है, ठीक है। और इसी प्रिंसिपल पर जब मुझको पाँच साल का सिंपल इंटरेस्ट मिला, फाइव ईयर्स का जब सिंपल इंटरेस्ट मिला तो मुझको मिल रहा है कितना, फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का अमाउंट। बात क्लियर है। चलिए अब हम लोग यहाँ से ना एक साल का सिंपल इंटरेस्ट निकालने की कोशिश करते हैं। तो देखिए जब मैं इस इक्वेशन से इस इक्वेशन को घटा देता हूँ, इक्वेशन वन से इक्वेशन टू को घटा देता हूँ, तो घटाने पर ये प्रिंसिपल प्रिंसिपल तो कैंसिल हो जाएगा और साथ में पाँच घटाने पर कितना होगा, दो साल, यानी कि टू इयर्स का हम लोग के पास में सिंपल इंटरेस्ट आएगा। और टू इयर्स का जो सिंपल इंटरेस्ट आएगा हम लोग के पास में वो आएगा, देखिए eight minus zero जी एट होगा, eight minus zero eight, six minus two ये फोर बन जाएगा, फोर हंड्रेड एट्टी रुपीज़ आपका टू इयर्स का सिंपल इंटरेस्ट। तो यहाँ से यदि मैं एक साल का सिंपल इंटरेस्ट निकालूं तो एक साल का जो सिंपल इंटरेस्ट होगा हम लोग के पास में किसी प्रिंसिपल पर वो होगा आपका टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़। क्या यहाँ तक बात क्लियर है? चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ से निकालने की कोशिश करेंगे पाँच साल का सिंपल इंटरेस्ट। मैं पाँच साल का सिंपल इंटरेस्ट इसलिए निकाल रहा हूँ ताकि मुझको यहाँ से क्या मिल जाए, प्रिंसिपल मिल जाए, ठीक है। हम लोग को पता है कि पाँच प्रिंसिपल में पाँच साल का, पाँच साल का सिंपल इंटरेस्ट को ऐड करने पर ना हम लोग को अमाउंट कितना मिलता है, फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन खुद बोल रहा है, ठीक है। अब एक साल का सिंपल इंटरेस्ट है हम लोग के पास में टू फोर्टी, तो बताइए फाइव ईयर्स में मुझको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, टू फोर्टी इंटू फाइव, तो ये मिल जाएगा आपको ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। प्रिंसिपल प्लस ये फाइव ईयर्स का इंटरेस्ट हो जाएगा आपका twelve hundred is equal to five thousand two hundred. क्या बात क्लियर है यहाँ तक? अब आप लोग मुझको खुद बताइए कि किसमें मैं, किस प्रिंसिपल में मैं बारह सौ रुपये जोड़ दूँ मुझको कितना मिलेगा, फिफ्टी टू हंड्रेड अर्थात बावन सौ। तो आप लोग बोलेंगे सर घटा देंगे फिफ्टी टू हंड्रेड में से हम लोग ट्वेल्व हंड्रेड को, तो ये बन जाएगा आपका फोर थाउजेंड। ये हम लोग के पास है प्रिंसिपल। अब हम लोग को निकालना क्या है, हम लोग को निकालना है रेट ऑफ इंटरेस्ट। क्या निकालना है, रेट ऑफ सिंपल इंटरेस्ट निकालना है, ठीक है। अब रेट ऑफ सिंपल इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, तो रेट ऑफ सिंपल इंटरेस्ट निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग को पता होना चाहिए कि एक साल का सिंपल इंटरेस्ट क्या है। तो एक साल का सिंपल इंटरेस्ट तो हम लोगों ने निकाला था टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़, ठीक है। और ये जो टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ का जो इंटरेस्ट है ना, ये हम लोग को मिलता है प्रिंसिपल पर। तो प्रिंसिपल क्या है हम लोग के पास में, प्रिंसिपल है फोर थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो देखिए हम लोग को मिला इंटरेस्ट कितना, टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ का सिंपल इंटरेस्ट मिला, कितने रुपये, कितने रुपये पर, फोर थाउजेंड रुपये पर, ठीक है।
और परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जीरो से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, और ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, तो फोर से ट्वेंटी फोर को डिवाइड करने पर रेट कितना आ जाएगा, सिक्स परसेंट। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सिक्स परसेंट। क्लियर? तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number eleven. Video को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। If teacher is coded as U D B B I D S then student will be coded as, ठीक है, टीचर है, टीचर को कैसे कोड किया जाता है, देखिए T E A C H E R, teacher को कोड किया गया है U D B B I D S. तो हम लोग को कोड करवाना है किसको, स्टूडेंट को। तो दे-, देखिए क्या हुआ है कि पहले तो टी से क्या आता है, यू आता है, ठीक है, फिर डी ई, फिर ए बी, फिर बी सी। तो हम लोग को पता लग गया है कि जो लॉजिक है इस पे वो किस प्रकार का है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, S T U D E N T student को कोड करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एस से, एस के बाद में कौन सा लेटर आता है, टी। फिर अब देखिए हम लोग को नीचे से ऊपर की तरफ जाना है, ऊपर से नीचे की तरफ आया, फिर नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे तो एस के बाद में क्या आता है, टी आता है, फिर यू के बाद में क्या आता है, वी आता है। तो हम लोग को चाहिए टी एस बी, कहीं किसी ऑप्शन में, यस ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बात आई समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number twelve. Electric current is measured using which of the following instrument. देखिए जो विद्युत धारा है ना वो किस उपकरण के उपयोग से मापा जाता है। Options ammeter, volt meter, anemometer, watt meter, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ammeter. Ammeter is a device that is use for measuring electric current, ठीक है। जो वोल्ट मीटर होता है ये वोल्टेज को मेजर करने के लिए, और ये जो एनिमोमीटर होता है ये विंड स्पीड को मेजर किया जाता है इससे, और जो वाट मीटर होता है ये पावर को, इलेक्ट्रिक जो पावर होता है उसको मेजर करने के लिए वाट मीटर का यूज किया जाता है। बात आई समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number thirteen. Video को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। The ratio of the speed of two train is three to four. If the second train runs 300 kilometer in 3 hours, then what would be the speed of the first train? दो ट्रेनों के गति का अनुपात है थ्री रेशियो फोर। दूसरी ट्रेन 300 किलोमीटर तीन घंटे में कवर करती है, तो हम लोग को बताना है कि जो पहली वाली ट्रेन है उसकी स्पीड क्या है, ठीक है। तो देखिए हम लोग को पता है कि जो सेकंड ट्रेन है वो जाती है डिस्टेंस कितना, 300 किलोमीटर, और 300 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए जो टाइम लेती है ये कितने का टाइम लेती है, थ्री आवर्स का। तो बताइए थ्री आवर्स का टाइम ले रही है सेकंड ट्रेन। यदि हम लोग को सेकंड वाले, सेकंड ट्रेन की स्पीड निकालनी हो तो हम लोग कैसे निकालेंगे बताइए।
स्पीड का मतलब होता है डिस्टेंस बाय टाइम, तो इसका स्पीड कितना होगा, तीन से तीन सौ को भाग कर देंगे तो हंड्रेड किलोमीटर पर आवर, ठीक है, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर। हम लोग को पता है कि ट्रेन नंबर वन और ट्रेन नंबर टू, देखिए दो ट्रेन है, इनके स्पीड का रेशियो है थ्री रेशियो फोर, ठीक है। और हम लोग को पता है कि जो सेकंड ट्रेन है उसका स्पीड कितना है, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर, ठीक। तो देखिए सेकंड ट्रेन का जो रेशियो में कितना यूनिट है, फोर यूनिट है, ठीक है। दो ट्रेन के स्पीड का रेशियो थ्री रेशियो फोर है, तो सेकंड वाले ट्रेन का मान लेते हैं ये फोर यूनिट है, लेकिन एक्चुअल में कितना है, hundred kilometre per hour. Second वाली ट्रेन का जो स्पीड है वो हंड्रेड किलोमीटर पर आवर है, तो फोर से कैंसिल कर देंगे हंड्रेड को, तो कितनी बार जाएगा, twenty five kilometre per hour. One unit is equal to twenty five kilometre per hour. तो हम लोग को फर्स्ट वाली ट्रेन का स्पीड बताना है जो कि तीन यूनिट है, तो बताइए वन यूनिट बराबर ट्वेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर, तो थ्री यूनिट बराबर ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री, ये कितना होगा आपका सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर। ये स्पीड आ जाएगा आपका किसका, सेकंड वाली, फर्स्ट वाली ट्रेन का। बात आई समझ में? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं next question, question number fourteen. In which of the following dance form Birju Maharaj attained prominence, ठीक है, निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में बिरजू महाराज, जो पंडित बिरजू महाराज थे, उन्होंने प्रमुखता प्राप्त की है? ऑप्शंस भारतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथक एंड ओडिसी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका कथक। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से पूछा जा सकता है। बात आई समझ में? ये देखिए, ये बिरजू महाराज फेमस है कथक डांस के लिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number fifteen. Which amendment of the Indian constitution inserted two words socialist and secular in the preamble? भारतीय संविधान के किस संशोधन में प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शामिल किए गए? ऑप्शन से आप लोग के पास में twenty eighth, forty second, forty fourth and fifty two. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, अर्थात बयालीसवां संशोधन, ठीक है। तो बयालीसवां संशोधन के तहत ही वर्ड सोशलिस्ट और सेक्युलर को शामिल किया गया था, ठीक है। यहाँ से आप लोग देख लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं next question, question number sixteen. Under which article of the Constitution of India can the fundamental rights of the members of the armed forces be specifically restricted? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? Options article 33, article 19, article 21 and article 25। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका आर्टिकल 33, ठीक है। जो आर्टिकल 33 है ये हमारे देश के जो पार्लियामेंट है इसको ये पावर देता है कि जो हमारे देश के जितने भी आर्म फोर्सेस है, चाहे वो इंडियन आर्मी हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, चाहे वो पैरामिलिट्री फोर्स हो, सीआरपीएफ हो, आर आरपीएफ हो, या कोई आईबी हो उसकी फंडामेंटल राइट को रेस्ट्रिक्ट कर सकती है यदि पार्लियामेंट चाहे तो, ठीक है। तो यही आर्टिकल क्या है, आर्टिकल नंबर 33 है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 17। If A is equal to 26, T is equal to 25, then the value of spatter is. Video को पॉज कीजिए, खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। देखिए ए का लेटर कोड होता है 1, ए का लेटर कोड क्या होता है 1, लेकिन ए का जो रिवर्स लेटर होता है वो होता है आपका जेड, ठीक है, अपोजिट। तो इसका न्यूमेरिकल कोड कितना होता है 26। इसका मतलब यहाँ पर ए को ए ना बोल के हम लोग जेड बोल सकते हैं, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से टी को यदि हम लोग रिवर्स कर दे टी को, तो टी का जो अपोजिट लेटर होगा वो होगा आपका जी, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से ई का अपोजिट बी और ए का अपोजिट जेड, जेड का न्यूमेरिकल कोड होता है 26, बी का 22 और जे का, जी का 7, ठीक है। सबको ऐड कीजिए तो ये आ जाएगा आपका 55 के बराबर। बस हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर इस पैटर्न में जो लेटर है इसको क्या करेंगे, अपोजिट कर देंगे, ठीक है। एस, एस का अपोजिट होता है आपका एच, ठीक। पी का, पी का होता है के, कानपुर, के पी, ए का जेड, टी का जी, जी, ठीक, ई का होता है आपका बी, आर का होता है आई। अब न्यूमेरिकल कोड हम लोग को पता हो तो हम लोग इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। देखिए एच ये 8 के बराबर, ये 11, जेड 26, जी 7, ये भी 7, ठीक है, जी ये भी 7 है, ये आपका है बी बराबर 22 और आई बराबर 9, सबको ऐड कर देंगे। देखिए तो ऐड करने पर क्या आ जाएगा, 9 and 22 and 9 31, 31 7 38 and 7 45, 45 and 26 71, 71 and 11 82 and 8 कितना होगा, ये 90 के बराबर आएगा, इसके बराबर आएगा 90 के बराबर। बात आई समझ में? चलिए ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 18। A DVD is listed at rupees 300 with a discount of 20%. The additional discount to be offered to bring the net price to rupees 216. ठीक है, एक डीवीडी है जिसका लिस्ट प्राइस या मार्क प्राइस कितना है, मार्क प्राइस है 300 रुपीज़। जो मार्क प्राइस है वो कितना है, 300 रुपीज़। इस पर डिस्काउंट दिया जाता है कितने का, डिस्काउंट दिया जाता है 20% का। आप खुद बोलिए मुझको कि ये 300 रुपये में 20% का डिस्काउंट कितना होता है, 60 रुपये। कितने का होता है, 60 रुपये का। आप लोग ऐसे भी निकाल सकते हैं। देखिए 300 रुपीज़ में 20% का डिस्काउंट मिल रहा है, तो डिस्काउंट कितने का मिला, डिस्काउंट तो मिला 60 रुपये का। बात आई समझ में? अब बताइए डिस्काउंट हम लोग को कितने का मिला है यहाँ पर, 60 रुपये का। 300 रुपये के सामान में 60 रुपये का डिस्काउंट, तो बेचेगा कितने में बताइए, बेचा होगा सेलिंग प्राइस जो होगा, सेलिंग प्राइस होगा आपका 240 रुपीज़ पे, ठीक है, 240 रुपीज़ में बेचा जाना चाहिए था। लेकिन क्या है कि दोबारा से एक बार और डिस्काउंट दिया गया और फाइनली इसको बेचा गया कितने में, 216 रुपीज़ में, ठीक है। जो फाइनल सेलिंग प्राइस है, फाइनल सेलिंग प्राइस है आपका टू हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़। ये जो दो सौ चालीस रुपये में बेचना चाहिए था, ये एक्चुअल में दो सौ चालीस रुपये में नहीं बेचा गया। इस पर दोबारा एक बार डिस्काउंट दिया गया कितना, और इसको बेच दिया गया दो सौ सोलह रुपये में, ठीक है। अब कितना डिस्काउंट दिया बताइए, दो सौ चालीस रुपये में बेचना था, लेकिन दोबारा से डिस्काउंट देके इसको बेचा गया कितने में, दो सौ सोलह रुपये में। तो डिस्काउंट कितना दिया होगा, डिस्काउंट दोबारा से दिया हुआ एडिशनल डिस्काउंट दो सौ चालीस माइनस दो सौ सोलह, ये होगा आपका ट्वेंटी फोर रुपीज़, ठीक है। कितने का दिया है, ट्वेंटी फोर रुपीज़ का डिस्काउंट दिया है। अब हम लोग को निकालना है डिस्काउंट परसेंटेज, ठीक है, रेट ऑफ डिस्काउंट निकालना है, डिस्काउंट परसेंटेज। तो बताइए कितने का डिस्काउंट दिया, ट्वेंटी फोर रुपीज़ का। और ये ट्वेंटी फोर रुपीज़ का डिस्काउंट किसमें दिया, टू हंड्रेड फोर्टी में। तो कितना परसेंट डिस्काउंट दिया, तो परसेंटेज निकालने के लिए हम लोग सीधा सीधा कर सकते हैं। देखिए कितने परसेंट का डिस्काउंट दिया होगा, टेन परसेंट का डिस्काउंट। बात क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। वीडियो को पॉज करना है, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है। और refrigerator works on which of the following principles, जो रेफ्रिजरेटर है वो निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑप्शन से ऑस्मोसिस, सेंट्रीफ्यूगेशंस, डिस्पर्सन्स एंड इवापोरेशंस। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सेंट्रीफ्यूगेशंस या सेंट्रीफ्यूजेशंस। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number twenty. Right to education became a fundamental right on, शिक्षा का जो अधिकार था ये मौलिक अधिकार कब बना था। Options fifteen March 2010, April first 2010, July 17 2010, October 10 2010। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका अप्रैल फर्स्ट 2010। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 21। Who founded the Republican Party of India, Bharat की रिपब्लिकन पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? Options Namboodiripad, Mulji Baisya, doctor Bhimrao Ambedkar and Shripad Dange. ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और train passed a man standing on a platform in 8 seconds and also cross the platform which is 264 meter long in 20 seconds. The length of the train is. एक ट्रेन है जो किसी प्लेटफॉर्म में खड़े आदमी को क्रॉस करने के लिए 8 सेकेंड्स का समय लेती है और किसी 264 मीटर लंबी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने के लिए सेम ट्रेन 20 सेकेंड्स का समय लेती है। हम लोग से पूछा गया है ट्रेन की लंबाई। ठीक है, एक ट्रेन है, पता नहीं हम लोग को ट्रेन की लंबाई क्या है, तो मैंने मान लिया कि ये ट्रेन एक्स मीटर लंबी है। एक एक्स मीटर लंबी ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म में खड़े आदमी को क्रॉस करने के लिए लेती है कितने सेकंड का समय, 8 सेकंड का समय। क्लियर। लेकिन सेम ट्रेन जब किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करती है जिसकी लंबाई है 264, जब 264 मीटर लंबी प्लेटफॉर्म को ये क्रॉस करती है तो क्रॉस करने के लिए समय लेती है कितना, 20 सेकंड का समय लेती है, ठीक है। ये टाइम लिया गया टाइम है जब ये क्रॉस करती है किसको, किसी प्लेटफॉर्म को। बताइए समझ में। तो हम लोग को बताना है ट्रेन की लंबाई, ये था आपका क्वेश्चन। अब देखिए, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर निकालने की कोशिश करेंगे स्पीड ऑफ द ट्रेन। जब ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म में खड़े आदमी को क्रॉस करती है तो वो अपने लेंथ के बराबर डिस्टेंस कवर करती है। तो स्पीड बराबर हम लोग को पता है डिस्टेंस बाय टाइम होता है, तो डिस्टेंस कितना कवर किया, एक्स मीटर, टाइम कितना लगा, 8 सेकेंड, जब इस ट्रेन ने इस आदमी को क्रॉस किया तो, ठीक है। अब जब ये ट्रेन, सेम ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करती है जिसकी लंबाई कितनी है 264, तो ये कितना डिस्टेंस कवर करेगी, ये डिस्टेंस कवर करेगी 264 प्लस एक्स मीटर, यानी कि खुद की लेंथ प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ 264 मीटर। और ये डिस्टेंस कवर करने के लिए इसको समय कितना लग रहा है, 20 सेकेंड का समय, तो ये इसका स्पीड हो जाएगा। क्लियर। तो ये स्पीड भी मीटर पर सेकंड, ये भी मीटर पर सेकंड, और सेम ट्रेन का स्पीड है तो हम लोग दोनों को बराबर कर लेंगे। तो ये हो जाएगा आपका x by eight is equal to x plus two hundred sixty four divided by twenty. अब कैंसिल करेंगे तो 4 से 2 टाइम, 4 से ये 5 टाइम, अब देखिए ये फाइव एक्स, ठीक है, is equal to two into x, two x हो जाएगा two into one sixty four, ये होगा आपका, सॉरी टू सिक्सटी फोर है, टू फोर ज़ा एट, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर एंड वन फाइव। क्लियर। अब इसको इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा आपका five x minus two x three x is equal to five twenty eight. अब इसको डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, देखिए 3 से 176 टाइम। क्लियर। तो x is equal to कितना आया 176, और ये 176 मीटर क्या है आपकी ट्रेन की लंबाई है, ठीक है। चलिए 176 इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन नंबर 23 को, if Rahul walks at the rate of 4 kilometre per hour, he reaches office late by 10 minute of the scheduled time. If he walks at the rate of 5 kilometre per hour, he reaches office 5 minute ahead of the scheduled time. Calculate the distance of his office from his house. यदि राहुल 4 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो वो निर्धारित समय से 10 मिनट देरी से कार्यालय पहुंचता है, और यदि वह 5 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो वह निर्धारित समय से 5 मिनट पहले कार्यालय पर पहुंच जाता है। तो उससे उसके घर से उसके कार्यालय की दूरी हम लोग को ज्ञात करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं आप लोग को डायरेक्ट तरीका बता रहा हूँ अभी फ़िलहाल के लिए, लेकिन जब मैं टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ाऊँगा उस समय मैं आप लोग को डिटेल में इसका, आ, इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। कैसे आता है ये जो मैं अभी ट्रिक्स बताने वाला हूँ वो कैसे हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। जो रिजल्ट है डायरेक्ट रिजल्ट हम लोग कैसे निकाल पाते हैं। कि क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले करेंगे स्पीड 1 इंटू स्पीड 2। मैं बता रहा हूँ कि स्पीड 1 क्या होता है, स्पीड 2 क्या होता है, और डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, स्पीड 1 माइनस स्पीड 2 करेंगे और लगा देंगे बीच में मोड, ठीक है। और यहाँ पर इंटू करेंगे क्या, टी वन plus minus T two, T two. अब यहाँ पर टी वन टी टू का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर time five minute early, five minute late या five minute early, four minute early, इस प्रकार से दिया हो। यदि देखिए दोनों में अर्ली अर्ली हो तो आप लोग को माइनस करना होगा, दोनों में लेट लेट हो तो माइनस करेंगे। यदि एक बार अर्ली और एक बार लेट हो तो उस केस में हम लोग यहाँ पर टाइम को क्या करेंगे, प्लस करेंगे। बात आई समझ में? टाइम को क्या करेंगे, प्लस करेंगे। कब? जब एक बार लेट एक बार अर्ली हो, एक बार पहले और एक बार बाद में, तो हम लोग करेंगे T one plus T two. तो स्पीड वन कितना है, तो देखिए जाते समय तो वो फोर की स्पीड से जाता है, यही है ना। He walks at the rate of four kilometre per hour, reaches office ten minute. जब वो चार किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा था तो वो दस मिनट लेट हो गया, लेकिन जब वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चला तो speed one speed two four into five, दोनों का अंतर कितना है, फाइव माइनस फोर वन होगा। Clear? Into T one plus लेंगे या माइनस लेंगे, बताइए। यहाँ पर देखिए पहले वो देरी से पहुंचा और बाद में वो जल्दी पहुंचा है या नहीं बताइए। शेड्यूल टाइम से वो पहले पहुंचा बाद में, और पहले दस मिनट लेट पहुंचा, बाद में वो दस पाँच मिनट आगे पहुंच रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ, यहाँ पर क्या करेंगे, दस और पाँच को जोड़ देंगे। तो बताइए T one plus T two, ten plus five, तो टेन प्लस फाइव क्या होगा, फिफ्टीन। तो यहाँ पर फिफ्टीन मिनट है तो इसको आवर में कन्वर्ट कर देंगे साठ से डिवाइड करके, ठीक। तो फिफ्टीन से ये कितनी बार, फोर बार, तो फोर से ये फोर कैंसिल, तो आंसर क्या आ जाएगा डायरेक्टली हम लोग के पास है फाइव किलोमीटर क्या है डिस्टेंस से उसके, उसके घर से ऑफिस के बीच की दूरी कितनी है, फाइव किलोमीटर। बात क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number twenty four. Eighty two and half degree longitude is geographically significant to India because साढ़े बिरासी डिग्री पूर्व देशांतर भारत के लिए भौगोलिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये जो eighty two, eighty two and half degree जो लॉन्गिट्यूड है ये डिटरमाइंस करता है किस चीज़ को, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को। किसको? भारतीय मानक समय को निर्धारित करता है कौन, आपका 82 and half degree east longitude. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 25। Five students A B C D and E whose faces is towards north, A is between E and B while E is to the right of D, D and C are at the ends, who is left to the C. ठीक है, देखिए फाइव स्टूडेंट्स, पांच स्टूडेंट्स हैं जो नॉर्थ की तरफ फेस करते हुए बैठा है। ठीक है, तो देखिए मैं आप लोग को एक चीज़ बताता हूँ, जब किसी आदमी का फेस नॉर्थ की तरफ होता है ना, तो यहाँ पर आप लोग को आना चाहिए लेफ्ट और राइट क्या होता है उसका। देखिए मान लेते हैं ये कोई आदमी है, इसका फेस नॉर्थ की तरफ है, ठीक है, ये आदमी इसका फेस कहाँ पर है, नॉर्थ पे, तो इसका लेफ्ट और राइट क्या होगा, तो देखिए ये अब खुद को देखना है, जब कोई आदमी नॉर्थ की तरफ फेस करता है तो उसका जो राइट होगा वो आपके राइट के बराबर होगा, ठीक है, यानी कि जो आपका राइट वो उस आदमी का राइट, जो आपका लेफ्ट वो उस आदमी का लेफ्ट होगा। बात क्लियर है ना? बस यही चीज़ आप लोग को यहाँ पर समझना है। अब हम लोग के पास में पांच आदमी ए, बी, सी और डी, इस पांचों के पांचों आदमी नॉर्थ की तरफ फेस करके बैठा हुआ है। अब देखिए A is between E and B, A किसके बीच में, ई और बी के बीच में, while E is to the right of D. अब देखिए ई कहाँ पर है, डी के राइट में। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ई को लिख लेते हैं, और ये ई कहाँ पर है, ई है डी के राइट पे, तो मैंने यहाँ पर डी को लिख लिया इस प्रकार से, ठीक है। तो ई है राइट में, तो डी का राइट इधर में होगा। बात क्लियर? चलिए अब लिखा हुआ है यहाँ पर क्या, next A, A is between E and B, जो ए है वो बीच में है, किसके बीच में, ए बीच में, ई और बी के बीच में आपका A. Clear? Next D and C are at the extreme end या एट द एंड. देखिए दो डी और सी है, ये किनारों पर है, यानी कि कॉर्नर पे, एंड पर है, तो डी तो इधर में है, तो सी यहाँ पर होगा। बात क्लियर है? एकदम राइट एंड में कौन होगा आपका, सी होगा, लेफ्ट एंड में कौन है, डी है। क्लियर? अब हम लोग से पूछा गया है क्या, who is to the left of C, C के लेफ्ट में कौन है, खुद बताइए सी के लेफ्ट में कौन होगा, सी के लेफ्ट में तो बी है, हम लोग को साफ साफ दिख रहा है कि सी के लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, यहाँ पर बी बैठा हुआ है। बात क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। तो ये था आज के सेशंस का अंतिम क्वेश्चन। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और अच्छे से क्वेश्चनों के साथ में। यहीं पर एंड करते हैं वीडियो को। यदि आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ-साथ में अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को शेयर किया कीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।